14 माई 2001 दिन सोमवार सुबह साथ बजे के आसपास जब मैं छत्रीपुरा पुलिस टेशन में था उस वक्त सूचिना मिली कि गांधी निगर बस्ती के पास पहाडों में एक औरत की लाश पड़ी है फिर मैं कॉंस्टेबल वासू के साथ यहां आया मृतक का नाम श्रीमती शकुंतला वाइफ आफ रामु शिवास्तव उम्र 40 साल निवास्थान गांधी निगर बस्ती के आसपास शकुंतला को आखरी बार उसके पती ने रात के आठ बजे बस्ती के आसपास इस्थे पहाडों की तरफ जाते हुए देखा था ऐसी सूचना उसके पती ने आकर हमें बताई है अनल तरफ जिए पर खिले ऑनकर हाँ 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 आहाँ पासमत आ वर्ला मार डालूँ है थाड़्चा। अगर तुम यहां आए तो मैं तुम्हें भी मार डालूँगे मैं अगर तेरे पास आऊँगा तो तो मुछे मार डालेगी ना लेकिन जब मैं तेरी बॉडी छोणगा ना तो तेरे अंदर करंट दौड जाएगा राल-द उटां इन पतना तेरे ना वहां तो म cautiousने पेल तेरे अेे किले यहां तो किलेगा मैं थार तो मैंश लेकिन लाएगा तो जया तो मैं तो मैं तो मैं झाज़्आ हाँ弃व कर दो मैं तो दो मैं पाल दो भी है तो आग है í कर जाए़ मृतक के शरीर पर पाई गई चोटों को देखते हुए और यहां की परिस्थिती को ध्यान में रखते हुए ऐसा अनमान लगाया जाता है कि उसकी मौत का कारण शायद कोई जंगली जानवर ही हो सकता है ऐसा लिखो सर सर इकलियर नहीं हो पा रहा है कि रेप है या मड़ है सर चाहे जो भी हो जो मैं कहता हूं वो लिखो इसके पती को इधर बुलाना सर बुला रहे तुझे अब क्यों रो रहे हो इतनी चिंता थी तू रात को जाने ही क्यों दिया रोना बंद करके इधर अंग उठा लगाओ ये अंग उठा लगाओ सर मेरी पत्ले है कहां जा रही हो आने के बाद बताऊंगी मेरा नाम सुझाता है मैं एक सॉफ्ट्वेर इंजिनियर हूं आज तक मैंने एसी में बैट कर मेरी टीम के साथ कई प्रोजेक्स बनाए है लेकिन अभी मैं जो काम करने जा रही हूँ वो भी बिना किसी के मदद की किसी को मुझे मारना है उससे मुझे बदला लेना है यही मेरा न्यू प्रोजेक्ट है यह मेरे लिए सिर्फ बदला लेना ही नहीं है बलकि सोशल रिस्पॉंसिबिलिटी भी है वाइडस को तुरंत क्लेन किया तो ही सिस्टम सही चलेगा उसे मारने के लिए मेरे पास उतनी शक्ती तो नहीं है लेकिन मेरे अंदर का जोश मुझे वो स्ट्रेंथ देता है अब मुझे मेरे ड्रेसिंग चेंज करनी होगी जैसे भी हो मुझे गोटी को मारना होगा लेकिन उसे मारने से पहले मुझे बहुत सावधान रहना होगा इस मुकाबले में मेरी जान भी जा सकती है आई डॉन केर कहां रहती हो गांधी नगर बस्ती में मैं भी तो वही रहती हूँ पर तुमें कभी वहां देखा नहीं मैं दूसरे शहर में रहती हूँ बहुत साल के बाद आई हो ना ओटो गांधी नगर बस्ती चलोगे बैठिये मेंडम अच्छा बेहन तुम भी वही पर रहती हो ना आओ दीदी मैं नहीं नहीं ठीके आओ ना चलती हूँ अपनी बस्ती में गोटी नाम का नीच इंसाम है औरतों के लिए वो यम्राज है जो भी लड़की दिखेगी उसका रेप किये बिना नहीं छोड़ता वो फिर कोई एक्शन नहीं लेता एक्शन लेने वाले को जान से मार डालते हैं पुलिस वाले भी उसी को सपोर्ट करते हैं यहां पर क्यों रोक रहे हो अंदर नहीं चलोगे क्या आगे नहीं जाओंगा बेकार एरिया है इधर लाओ अरे पता है आज हो ली है इसलिए बस्ती अजीब सी रहती है लड़कियों को ऐसे सताते हुए तुम्हें शर्ब नहीं आती क्या तेरी तो रूक वाई मैं अभी आता हूं क्या रहे गोटी के दमाद को गाली देती है अभी देख क्या करता हूं ए वीडियो निकाल रहे क्या सोच रही है अभी तेरा स्वीडियो निकालूंगा क्या कर लेगी बोल अरे पकलो पकलो उसे पकलो भागने न पाए वो देखो वहां वो गोटी के चंचे है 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 सुनो वहां मत देखो अगर उन्होंने तुमें देख लिया तो वो तुमें छोड़ेंगे नहीं इस तरफ सीधा जाके बाएं तरफ सो कदम पे तुम्हारा घर है मैं भी आ सकती थी लेकिन अभी काफी देर हो गई है घर में बच्चा दूद के लिए रो रहा होगा ठीक है दीदी यह मुझे दे दो शुक्रिया कि अरे सुनो जितनी जल्दी हो सके यहां से अपना काम खत्म करके चली जाओ मैं बता रही हूं यह बसते ठीक नहीं है ठीक है दीदी अदिदे प्रक्राइब ए ए रुक्त रुकशा फगला रहे उसे वो कि अटेख्ट का दो लिखाज करो तुम्हारी विम्र क्या है मेरी क्या है कुछ दिखाई नहीं देता तुमें प्यार अंधा होता है वह उम्र उम्र नहीं देखता लच्छू, इसा है तह अपनी बेहन aker को देख ले उसके भी उमर मेरे जितने ही है उमर हो गई लेकिन माल है क्या कर रहे है डाला के ऊंप आइन है है डाले की चाबी नहीं रहती गर के ओ अरिसा कह पास तुम हो यह तो नर्सिंग को जप्टिस है आउसा को ना तुम नर्सिंग की पोती हो उ तुम्हारे दादाजी हमेशा तुम्हारे बारे में बताते थे कि तुम्हारे माता तुन महीं से उनकी प्नृत्ति वो गई तुछ मतलब do इनढ़ी कि पोती नशिंग की पूति है हमारे रिष्टेला क्यों धूराा हैiset एक काम कर घर में जाके पत्थर लेकर आँ और उस ताले को तोड़ दे ताकि वो अंदर जा सके अभी ताला तोड़ने बैठे हूंगा तो आफिस जाने में लेट हो जाएगा मेरे पास पालतु कामों के लिए टाइम नी है ये पकड़ो मैं बीचा खासा बेटा मांगां था लेकिन पालं को दे दिया भगवान ने तो रूखाँ बेटी मैं अभी पत्थर लेकर आती हूं के इल्ली इल्ली कलिए लुँक्षार और इल्ली क्तानली कि इल्ली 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 टुरम हां देता हूं बेंगजी मुझे 40 की देना भिया यह करके आखे बन ले चोटी है तो क्या गरीबों की कहानी बड़ी है खाली सोटी है तो क्या गरीबों की कहानी बड़ी है नमस्ते इडली वाले बाई तुम्हारे इडली बहुत मस्त है तुम्हारे इडली खाने से गैस बिलकुल नहीं बनती है कोई दवादारू की जरूरत ही नहीं पढ़ती है मेरे लिए तुम्हारा लॉज भी हो सकता है मेरे पास एक रुपया भी नहीं है क्या आप मुझे एक इ इडली देने वाली है वैसे बात कुछ भी हो तो मक्षन बहुत बढ़िया लगाता है तो एक इडली दे देना चाहिए ना कारा कहिए का वाई चल जा पादमा जी खाना खा चुके है क्या नहीं तो फिर आ जाईए प्लेट लीजिए यह लीजे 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 चटनी भी देता हुआ है रुकिये गा ऐसाम भर भी डालता हूँ कौन है जिसे फोकट मेटली खिला रहे हो जब हम दोनों मर जाएंगे ना तो शम्शान में जो जलाएगा वो यही है कल लू कहीं का वहने का घर छोटा है तो क्या गरीवों की बड़ी है हाँ शर्म नहीं आती क्या छे अपनी पस्ती में इतनी सुन्दर लड़की भी है चल जाय आसे क्या मस्त देख रही है कौन है ये लड़की पता नहीं पापा कभी देखा नहीं अभी तो देख लिया ना जाओ इस लड़की को लेकर आओ मना आज तक मैंने इतनी सुन्दर लड़की कभी नहीं देखी है जब तक इस लड़की को मैं छूँँगा नहीं तब तक किसी और लड़की को आथ नहीं लगाऊंगा जब तक मेरी भूख नहीं मिटेगी तब तक तुम लोग भी भूखे रहोगे यह क्या है भाई अगर इसकी भूख ना मिटे तो हम भी भूखा ही रहें क्या यह कहां का नहीं हैं कि मैं भी किस से बात कर रहा हुं इससे कुछ भी कहो तो यह थी से नहीं पोड़ता रहता है चाहिस लड़की को कहीं देखा है क्या नहीं भाई अगर दिखे तो फोन करना ठीक है लाओ उसे आजा आजा चाल पापा यही ना छड़ा मुझे यह वो लड़की नहीं है जाओ इसे छोड़ कर आओ ले जाओ जाओ क्या हुआ भाई तुम जो भी लड़की देखते हो बोल देते हो कि नहीं है वो नहीं है अरे जा रहे मैं कुछ समझ नहीं पा रहा है कि यह लड़की यह लड़की अभी इदर से जाते हुए देखा है मैंने ठीक से देखके पैस्टान के बटा बात करते हैं जो एक बार मेरे पास हिडली खा लेता है मैं उसके शकल कभी नहीं भूलता सही बोल रहा हूं वो उधर गई है जाके डूड़ो उसे चलो रहे सुनो बेटी इदर आओ तुम्हें ही बोल रहा हूं इदर आओ उस तरफ मत जाना तुम्हारे उपर खतरा है तुम्हें कभी इस बस्ती में देखा नहीं तुम यहां का भाई क्यों बेटी इतनी सारी बस्तियों में तुम्हें यही एक बस्ती मिली कहीं जाने से पहले वो कैसी जगह है यह सा पता करने के बाद ही वहां जाना चाहिए ना बेटा पढ़ी लिखी हो संसकारी हो इस बस्ती में क्यों आ गई बेटा यहां पे इंसान नहीं इंसान के रूप में राक्षस बस्ते है औरत को देखकर भूल जाते हैं कि वो भी किसी औरत की कोक से पैदा हुए है मेरी बात सुना बेटी तुम यहां से चली जा बेटी ऐसा क्यों कह रहे हैं अंकल इस बस्ती में और भी तो लड़किया जी रही है ना जी क्या रही है बेटी बस मर मर के जी रही है तुम्हारे साथ कोई अन्होनी हो इससे पहले यहां से चली जा बेटी जा क्या अंकल आप खुद भी डर रहे हो और मुझे भी डरा रहे हो इतने सारे लोग मिलके एक इंसान से नहीं लड़ सकते क्या उनसे जो लड़ेगा उसे काट कर रेल की पट्री पर फेग दिया जाएगा वो जो गोटी है ना वो मामूली इंसान नहीं है उसकी रगों में खून नहीं जहर है नीच इंसान है वो जीवन बदल सा गया कैसे है कहानी हर आखों में है पानी हर आखों में है पानी हर आखों में है पानी ये देश क्या से क्या हो गया जीवन बदल सा गया कौन दिला आएगा मुक्ति ऐसे अत्याचार से मर रही है जिन्दगी इस दानवी प्रहार से जिस तरब भी देखों यहां पाप का बसेरा है रोशनी मिलेगी कहां हर तर पंधेरा है जिन्दगी कहां है यहां मौत का बसेरा है वो इतना किरा हुआ इंसान है कि उसने दस साल की बच्ची तक को नहीं छोड़ा उसका भी रेट कर दिया उसने उसे दिन मैंने सोच लिया कि अपनी बेटी को यहां नहीं रखोंगा कितनी भी तकलीफ हो मगर उसे दूर ही रखना होगा इसलिए उसे हॉस्टल में रखकर पढ़ा रहा हूँ उसे पढ़ा कर मुझे नौकरी नहीं करानी है बलकि उसके साथ यहां कोई अन्होन ही न हो जाए इस डर में जीने से अच्छा था कि उसे अपने पास से दूर ही रखों नहीं तुम यहां किस काम से आई हो मैं नहीं जानता लो कि उसके नजर तुम पर पढ़ चुकी आ है फार तुम्हें ढूंड रहे हैं तुम्हारा यहां रहना खत्रें से खाली नहीं है यहां जाओंगी मेरा काम खतम होने के बाद मैं यहां से चली जाओंगी उसकी बाद एक मिनिट भी यहां नहीं रहूंगी मैं क्या हुआ बिटी क्या हुआ वो क्या है मैं इस्टोव डून रही थी आंटी उसी वज़े से यह सब नीचे कर गया श्टोव को देखकर लगता है कि वो खराब हो गया है मेरे घर पे स्टो है उसका इस्तेमाल कर लो क्यों बेटी इतना शर्मा क्यों रही है तू हम सब एक ही विरादरी के हैं वैसे तुम्हारा सर्निम क्या है आउला आंटी हमारा वाग मारे है तू चुप कर अच्छा बेटी यह हमारे रिष्ट्यदार है क्या हुआ बेटी यह आवाज कहा से आ रही है मेरे घर से नहीं आँटी यह आवाज बगल वाले घर से आई है बगल वाले घर से दर्वासा खौल क्या हुआ परतन के आवाज क्यों आ रही है लगता है वो लो गंदर ही है अगर चोर होता हो तो ताला तोड़ कर अंदर जाता ना यह देखो इज़स है बाहरा होगे नहीं तो सब को बुलाओंगी मुझे लगता है यह बात तो समझने वाले नहीं है कौन हो तुम ताला लगने के बावजूद अंदर हो ताला लगे हुले घर पर नहीं हुँ मैं मुझे घर के अंदर रखकर मेरे पती बाहर गया है कियूं शक करता है किया वो तुम्हारे उपर नहीं जी ऐसी कोई बात नहीं है वो गोटी है नो वो सुन्दर औरतों को देखकर उनको किट्डैप कर लेता है इसलिए मेरे पती है मुझे वारे वा तेरा पती एक महिने से यह इस घर में रह रही है फिर भी हमें पता नहीं चला ठीक है ठीक है संभाल कर रहे हैं सुनिये जी सुनो दिदी आतम उससे भी सादा सुन्दर है फिर आप भार कैसे घुमते रहती हो चोड़ो चोड़ो मुझे शानवाज भई असलाम अलेकुम आगे मत जाना पुलिस वाले चालान काट रहे है अच्छा पुरा आइटियो लगा है तेरे को भी लग गया क्या हां कितने लगे पांसो अच्छा वो लंबा गोरा वाला ही चालान काट रहा है वह आदमी मुझे कुछ नहीं करेगा मैं समाल क्या चाहिए मेरे पेचे क्यों आ रहे हूं मेरे पर्स में हमेशा हतियार रहता है पता है कि अकेली हूँ तो पीछे-पीछे आओगे क्या रेपिस्ट गोटी तुम्ही हो क्या मेरा घर पता है क्या तुम्हें हाँ पता ही रहेगा चलो मुझे घर टक ड्रॉप करो क्यों मेडम मैं चेहरे से रेप करने वाला लगता हूं क्या फिर रेपिस लोगों का फेस कैसा होता है उनका चेहरा गोटी जैसा होता है मेडम कल मुझे गोटी को दिखाओगे क्या फीक है दिखा दूँगा वो देखिए सामने गोटी है काली शट वाला इसका नाम मुन्ना है कोटी के आत्मा की तरह है कोटी ने खाना खालिया तो समझो इसने भी खालिया वो रेप करता है तो इससे खुशी होती है इसका नाम रंगा है कोटी का भाई है शिकारी कुत्ता समझो जहां कहीं भी अच्छ करना पड़ेगा ज्यादा दिर यहां रुके तो हम पर डाउट करेंगे चलो अंधेरों को दूर है खरना हर मुश्किल से लड़ते रहना बीती हुई यह देवों कलकी देती है आवास सच था जो हो गया वो सपना छूट गया वो साधी अपना विखर गया पल भर में अपने सपनों का संसार दे दो तुम आवास दे दो तुम आवास हूँ मैं तेरे साथ परचाई की तरह हर खड़ी हो हर पहर प्रुम आवास दोनवी मैं अब करे दो कि यो सिकते हुए। नड्यकिन अगर वो ज्यादा ना टक करे तो खत्म कर दो उसको लेकिन उसे छोड़ना नहीं किसी भी हाल में बस आपकी चानी चानी है कि पीने का बंदोबस किया है न आपको सब कुछ मिलेगा शोड़ी के साथ में ठोक्री भद्धारू मिलेगी अरे यह लड़की के धर गई रहे हां भाई यही पर छोड़ के गया था उसे नाट कर रहाए गया तू अरे मैं सच कर रहा हूं भाई यही पर छोड़ कर गया था उसे कहा गई वो तर्दी ढोड़ देखे अरे ढूड़ो रहे उसे लड़की बाग गई यहां से लुट में चाय क्या है कि यहां अब तो चोप रहा है दिखाओ दिखाओ जदी कहले कुछ नहीं इस यह किसका नाम है संगीता क्या शुरेखा सुशीला सुश्मीता इसमेंशे कौन सा नाम है आप तो चौप रहा है ना एसका मतलब सुरियाई है ओ यह बात आपना नाम भूल जाएगा इसने हाथ पर नाम लिखवाया है है ना तुम बताओगे या मैं बताओ दू दीदी को कहा ना चुप रहा है कहा क्या बोलना है सबज में निया था और देस साल होने के बाद भी नहीं बता पाओगे या वह कमी नहीं आ रहा है इसके तो ऐसी किता इसी आज मैं इसे छोड़ोंगा नहीं चोड़ो भाई कर दूखने चोड़ो चोड़ो का आना चोड़ो बहां नहीं एक का मेरी बात आफ़ा है धारी समाज में नहीं आता है तेरे बच्चे होने की वाजिए से वो तुभ रहम न जाता है तो जाने दो गूम फिर कर मेरे ही पास तो आएगा उसके आँखों के सामने उसके बाप को मा डाला इसी लिए उसे इतना गुस्सा है क्या हुआ भाई यहां तो रुक गए वो लड़की इस तरफ ही गई है क्या करें जिस लड़की को मैंने वीडियो में देखा था चली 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 इधर तो नहीं है उधर देखेंगा उधर देखेंगा भाई तो मुदार देखो ठीक है बाई तो लोग उस तरफ देखो ठीक है बाई कि अज़े इसे तो माल डाला भाई के मामले में मैं बात में देखूंगा पहले उस लड़की को ढूड़ना मेरे लिए ज़रूरी है जाओ जल्दी जाओ जला रहे मेरे मम्मी डाड़ी को मेरे आखों के सामने ही जान सुमार डाना चोटी लड़की होने के बावजूत भी मेरे साथ चानवरो जैसा सुलूप किया जब तक उसे नहीं मारती मुझे शांती नहीं मिलेगी सरगो पेपर दिखा लाइसेंस भी लेकर जाना साथ मैं ए आटो रोको रोको उत्रो साब बुला रहें चलो इस टाइम कहां से आ रहे हो सिनिमा देखकर आ रहा हूं सर क्या यह देखी सिनिमा की टिकेट वो लड़की कौन है पैचान के साब इधर बुलाओ क्या नाम है मेरा नाम सुजाता है हाँ सुजाता बैक दिखाओ हाँ चाहाँ झाहाँ हाँ प्रूट सब्सक्राइज वज्सक्राइज खु़ खू़ का चीचिंगाज। झाल हुँ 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 क्यूंत ए का लिक भी फिलिवाуск कि वाले दो कि औरो वाले के टूए औरुण है कि और खूए और तुए ऑप पर धुए औरुए जए जए औरुए पाव औरुए है हाई अगहाग हाई खग्ट अण्यॉव्ट कि पेध्यूंग कि अर दिरादी ठाह याँ बारी विलैन इस बस्ती में मुझसे बदला लेने वाले ही नहीं बलकि सोचने वालों का भी यही अश्र करूँगा कौनो तुमसे मिल ले आ रही थी कौनो तुम गोटी को क्यो मारना चाहती हो तुम रें डेख लिया क्या लेकिन मुझे अब इतक कोई नहीं समझ भाया गोटी को कोई क्यों मारना चाहेगा क्योंकि उसके हाथों से लड़कियों की बली चड़ रही है तो पुरा परिवार उसके हाथों से बली चड़ा है उसने जो किया है उसके वज़े से मुझे आज तक नीन नहीं आती उसे कैसे मारा चाहे दिन रात मैं बस यही सोचती रहती ह जब तक मैं उसे खत नहीं कर देती चैन से नहीं बैठूंगी उसे मारने के चकर में तुम्हें कुछ क्यों आ गई हो गोटी की जानकारी लेने के लिए तुम मुझ पर जो भरोसा करती हो इसे प्यार ही तो कहते हैं गोटी के मरने तक मैं किसी से प्यार नहीं कर सकती सुजाता तुम चाहे मानो या ना मानो लेकिन तुम उससे प्यार करती हो तुम्हें भरोसा है कि मैं गोटी को कुछ नहीं बताऊंगा यही भरोसा तो प्यार है आँ बेटी आशा अच्छी हो ना बेटी मैं फर्स टैंक में पास हो गई पापा ऐसा क्या मुन्या हाँ भाई ले जाके कुट्टो को डाल दो अपनी किस्मत से तु अच्छी जानवरों की किस्मत है देख रहो जानवरों से कितना प्रेम करते हैं हम लोगों से कोई प्रेम नहीं है इने बस ऐसा ही साथ दिये जा रहे है चलहाट आगे से यह ले खाले मा मा क्या हुआ रहे है क्या हुआ बोल इनसे को यह बस्ती छोड़कर चली जाए ऐसा क्यूं वह रहा है तु हम लोग भी कहीं और चले जाएंगे अखिर रुआ क्या बता ना मैं नहीं बता सकता आप होस्पिडल जाकर देख लीजे चलो मेट लक्षमी देखो सुझाता आई है रात को बुलाया तो क्यों नहीं आई तेरी बीवी हूँ तो जब भी बुलाएगा मैं चली आऊँगी क्यों ते है बहुत ज्यादा बोल रहे है तो तेरी तो लच्छो लच्छु नख्रा मत कर लच्छु लेख मांजा लच्छु माम्मी घोड़ा मेरी मांदी तो बेटी को मालेगा उसके साथ कुछ मत करो डरो मत अभी मैं तुम्हें कुछ नहीं करूँगा अभी मैंने एक सुन्दर लड़की को देखा है जब तक वो मुझे नहीं मिल जाएगी तब तक मैं किसी का रेप नहीं करूँगा ऐसी मैंने कसम खाई है क्या है रे तू मेरे घर के सदस्य को कुट्टे भी काटने से डरते हैं और तेरी इतनी हिम्मत की तूने मेरे दामात को मारा ए मुन्ना आ भई बताओ कि इसका क्या किया जाए सजा दी जाए सजा नहीं वर्दान दे रहा हूँ इसे तुझे यहां पर पकड़ना अच्छा नहीं लगता है न इसी लिए अब इससे कोई भी नहीं पकड़ेगा मेरा छोटा चया दूद पिने वाला अम पने बच्चे को दूद पिला सकती हूं कि चुप हो जा लक्षमी. मत रो. मत रो लक्षमी. पुलीस केस नहीं किया क्या? उसके दामात को मारा तो ये हाल कर दिया. उस पर केस करेंगे तो पता नहीं क्या. क्या बोल रहे हैं आप आपके साथ इतना बड़ा हाथसा हुआ फिर भी आप कंप्लेंट नहीं करेंगे नहीं कर सकते चोटे इन जल्दी ठीक हो जाएं और यह काम पर वापस जाने लगे बच्चों को खाना देने लगे मेरे हिसाब से आप लोगों को इस से ज्यादा सोचने क फीज़र्वत नहीं है पर आप तो सौच सकते हैं ना आपने क्यों नहीं की कंप्लेंट की कोब न कि यह किांस अच्छे से आप अपने आपको कर रहे हैं लेकिन यह बिल्कुल सही नहीं है उन लोगों के उपर केस तो होना चाहिए जो मैं करूंगी लक्षमी तुम्हारी रिष्थेदार है जब उसने हाथसा आखों से देखा है तो उसके लिए रिष्थे की क्या जरूरत है जरूरत नहीं है पर सोचो यह हिम्मत कल गवाही दिने तक रहेगी क्या बिल्कुल मिले पता चला तो गोटी तो क्या उसके बाप को भी अरिस्ट करेंगे चल यह तो लक्षमी के पती है आपने इने क्या अरिस्ट किया पत्नी के उपर शक के कारण इसी आदमी ने उसके स्तन को काट दिया सेडिस कहीं का दूद पिने वाला बच्चा है तू इतनी सी अखल नहीं है तुझे यह जूट है सर अच्छा यह जूट है बता बे बोल किसने किया यह काम बोल बोल ना मैं नहीं किया सब मैं अपना जुर्म कुबूल करता हूं दारू कर नशे में मैंने उसका असनकार डाल ले चलो तुमने जो हरकते की है मैंने उसके लिए तुम्हें नहीं बुलाया यहां की पबलिक में जो तुम्हारा डर है और जिसकी वज़े से मुझे वोट मिल रहे हैं इस वज़े से तुम लोगों को बुलाया है मैंने और ये डर ऐसे ही बना रहना चाहिए मुझे पता है कि हाथी बानना असान है लेकिन उसे चारा खेलाना बहुत कठीन है और ये सबके बसकी बात नहीं मेरे कहने का मतलब हाथी तो पबलिक है और चारा हैं हम जब तक उन्हें उनकी शक्ती का पता नहीं चलता तब तक हम बल्वान है यह वक्त है सैयम से काम लेने का लेकिन जिसने भी केस किया है उसके हिम्मत की दाद देनी पड़ेगी तुम लोगों को घबराने की जरूवत नहीं है जिसने भी केस किया है उसे मैं देख लूँगा चलता हूँ मैं सुजाता सुजाता चलो क्या हुआ बताओ तो गोटी तुमारे लिए आ रहा है यह तो क्या हुआ तो दांस किरानी समझती हो चलो बाई यह और उसे पहचानती है वो घर खाली है इसलिए हम लोग इस्तेमाल कर रहे हैं है यह क्या है यह तेरा तो नहीं लगता चलो से ढूड़ते हैं कि घर घर में घुश कर देखो और सभी अड़तों को लेकर आओ किसी को नहीं चोड़ोंगा मैं है जाने में नहीं चुड़ोंगोंगर merit कैसे क्यां तुम लड़की को जानती हो तुम सुजाता को जानती हो मैं उसे नहीं जानती साब तुझे देखने के बाद तु छोड़ने का मन नहीं कर रहा लेकिन मैंने जो कसम ले रखी है कि सुजाता से पहले मैं किसी और लड़की का रेप नहीं करूँगा सुजाता तेरे अंदर इतनी हिम्मत की तु पुलिस में जाकर मेरी रिपोर्ट लिखाएगी मैं कहता हूँ सामने आजा अगर तु सामने नहीं आई तो मैं इस लड़के का गला काट दूँगा जल्दी सामने आजा तु सुजाता मेरी पास सुरो सामने बचा इतने तिनों से मैं तेरा एक एक पल इंतसार कर रहा हूं नहीं जिस लड़की को मैं चाहता हूं वही लड़की मुझे मारना चाहती है ए भगवान ये क्या ड्रामा है किसके हाथों से कौन मरेगा ये देख से सुरो यही है विरांग ना सुजात्ता तुम सबको बचाने वाली देवी तू तो इन सबको मुझसे बचाना चाहती थी लेकिन आप तुझे मुझसे कौन बचाएगा देख तुझे आग भाल भाल के कैसे देख रहे हैं सब जब तेरा रेप होगा तब इन लोगों को अच्छा लगेगा तुम लोगों की खाहिश जरूर पूरी करूंगा बस अब थोड़ी ही देर में इसके बदन के सारे कपड़े उतरते हुए तुम लोग देखोगे रेप क करके इसको यही मारूंगा छड़ो देखो अब भाग भाग के दिखा जब भी मेरी किसी लड़की पर नजर बढ़ी है तो उसका रेप करके मार दिया उसे लेकिन तुने मुझे बहुत सताया है लेकिन तुझे मैं आसानी से मरने नहीं दूँगा मैंने जो कसमखा रखी है तेरी आखों में मुझे मौत का डर नहीं दिखाई दे रहा मुझे क्यों डर लगेगा क्या करेगा तू रेप करेगा कर ले ना तुझसे लड़ने की शक्ति तो मेरे पास नहीं है तो क्यों फालतों में चिल्ला के अपनी एनर्जी वेस्ट करूं तेरी मर्जी कोई जानवर मेरे उपर है ऐसा समझ लूंगी मैं लेकिन इसे सोचकर मैं रोऊंगी नहीं तेरी मरने तक ये बस्ती में छोड़ूंगी नहीं तुझे जो करना है कर ले ठीक का तुने जब तक म सबस्ती से ही नहीं इस दुनिया से कही नहीं जा सकती है पांडी यह अपना भाई इतनी देर क्यों करना है रेप करने में आखर इतना टाइम थोड़े लगता है क्या हुआ? नाटक कर रही क्या? जो पत्थर जैसी पड़ी है? तेरी बिना मर्जी से हो रहा है क्या? ये कोई सुहाग रात नहीं है मैं तो तेरा रेप करके सिर्फ अपना बदला लेने वाला हूं दिखा अपने हिम्मत दिखाती क्यों नहीं है अपने हिम्मत चिलाती क्यों नहीं है? तेरा रेप हो रहा है ऐसा बोल कर चिला क्यों नहीं रही है? अरे कुछ तो बोल अरे तू कुछ बोलती क्यों नहीं है? अरे मैं कबसे बेकरार हो रहा हूँ, मारना चाहती है ना, ले मुझे मार, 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 मुझे मार, मार, ठोकना चाहती है ना, ले, ठोक मेरे उपर, ठोक, ठोक दे, तू नहीं जानती मैंने कितना तेरा इंतसार किया है, तो ये नहीं जानती है, तीन सो लड़कियों का रेब किया है मैंने तो मुझे हिज्डा बना देगी क्या अब तच तु मेरे साथ नाटक कर रही है मौरना तो नहीं चाहता था लेकिन तुझे रादम कर दूँगा बस्ती में और तेसर मेरे लिए ही है वरना वो सिंदा नहीं रहती है क्या हुआ तेरा नाटक पांडे अईसे क्या देख रहा है अंदर जो शूटिंग हो रही है वह चलती रहेगी क्या कहतो भाई अपने को भी एक चांस मिलना चाहिए तेरे को चांस चाहिए क्या अरे भाई को पता चल गया ना तो तेरे को उल्टा टांग देगा बात करता है है का रहा है वेप का डर नहीं है ना मरने का बी डर नहीं है ना पता नहीं तेरी माने तुझे किस टाइम पर पैदा किया ता इसकी जान अब नहीं है इसकी मिट्टी क्यों खराब कर रहे हो मन्ना यह बात किसी को पता नहीं चलने चाहिए यह बात मैं और तुम जानते हो खाली और अगर कोई यह बात जान भी गया तो जिन्दा नहीं रहना चाहिए इसे ले जाकर पहाड़ों में भेग दो ए सुना रह है तुम सोच रहा है आई लग कि मर गई आज के बाद किसी भी लड़की का मैं रेप होने नहीं दूंगी तुझे मारे बिना मैं खुद भी नहीं मर सकती यह मैंने गसम खाई है मुझे चीना है और मैं चीएंगी तरुएंगी इसका नाम वैगरा है भाई मतलब इसका मतलब इसको खाने से पूरे शरीर में एक दिन जोश आ जाता है क्या बात कर रहा है क्यों भाई यह बात अगर भाई ने सुन ली न तो तेरे साथ तेरी फैमिली का भी रेप कर डालेगा वो कोई शामान इंशान नहीं है इसने अपन पत्नी का भी रेप कर डाला है पत्नी का रेप कर दिया और क्या तुम जानना चाहते हो हमेशा आपकी आखों में मुझे खून दिखाई देता है कभी मेरी तरफ प्यार से भी देख लिया करो देखो ना देखो मैं तुम्हें कितना चाहती हूं एक बार मुझे प्यार तो करो देखो तुम्हारे प्यार का इंतजार करते करते कैसे सूख गई हूं मेरी तरफ मुझे तो लगता है कि तुम्हारा संबंद कहीं बाहर भाई इंसाम सेक्स में विचित्र हो जाता है अभी अपने मामा को ही देखो ड्रिंक करेगा तो ही सेक्स करता है और सुनिये प्लेस चेंज करने से भी नहीं कर सकता और अगर फेस चेंज हो गया तो भी नहीं कर पाता मतलब जो जिसकी आदत पड़ी हुई है वही कर सकता भाई अभी तक तुमने जो किया है वह कोई मामूली चीज थोड़ी है रेप किया है रेप चार महिने में आदत सुधा जाएगी अब जाओ सुहाग रात मना भाई आपके बीवी इंतोजार कर रही है ऑप जोड़ दो जोड़ दो मुझे जोड़ दो मुझे तरह मेरे पांपी कर चोड़ दो मम्मी, बाबा, उठिये ना चाल चोड़ा मुझे, चोड़ा मुझे जाने दो और अगर चिला कर रोती है तो मुझे बहुत मसाता है तुझे बहुत प्यार करने का शौक है ना अभी मैं करता हूँ, बताता हूँ तुझे आजा तो यह है कहानी यह बात किसी को पता नहीं चलनी चाहिए अगर किसी को कानो कान खबर हुई ना तो सब को खतम कर दूँगा तुम्हारे माबापने पुन्य करम किये होंगे इसलिए तुम उसके हाथों से बच गई और जिन्दा हो उसे यह बात पता लगने से पहले तुम यहाँ से चली जाओ बेटी मैं उसके हाथों से बच गई इस बात को मैं खुशनसी भी नहीं समझती मुझे उसकी कमजोरी पता चली है आंटी किसी भी लड़की का रेप नहीं होगा अगर उसने थोड़ा सा साहस दिखाया तो कुई भी लड़का उसके साथ कुछ भी नहीं कर पाएगा और यहीं उसके कमजोरी है बस यहीं सारी बाते आप ध्यान में रखना आप सभी लोग मुझसे मिलने आएं मुझे बहुत अच्छा लगा मुझे आप सबसे पूछना है क्या इससे पहले आप किसी लड़की से मिलने गए थे आप सभी यहां आए हो मेरी वज़े से नहीं बलकि आपके कॉन्फिडेंस की वज़े से गोटी के जुर्मों को सहना तुम सभी ने आदत बना ली है बस एक बार अपने अंदर साहस बटोर लो और वही साहस तुम्हारे काम आएगा आप लोग अपने अंदर के डर को निकाल जाएगा आप सभी को अपनी समस्याओं से सामना करना चाहिए जब सामना करोगी तो समस्य अपने आप भाग जाएगी ऐसे लोगों को मरने के लिए आप लोग सोच रहे होंगे कि भगवान यहां आएंगे वो बिलकुल असंभव है अपनी लड़ाई हमें खुद लड़नी है इसमें डर किस बात का ऐसे लोगों के हाथों मरने का तो क्यों ना हमें ऐसी मौत मरें जो किसी के काम आएं और इसलिए मैं आप लोगों से यह कहना चाहती हूं कि आप सब लोग गोटी का सामना करो फिर पता चलेगा वो कितना हिम्मती है आप क्या हूआ कहां से लेकर आए उसे बिना मूट के मेरे साथ जबर्दस्ती कर रही है यह लेकर जाओ उसे मैंने जो कल बस्ती में एक लड़की देखा था उसके होट बहुत सुंदर लग रहे थे मैंने उसे लेकर आओ जल्दी क्या है मेरी नई दुलनिया तेरा पती तुझे अंदर बंग आए करके जाता है ना आज के बाद तेरा ताला ही तूट जाएगा यह क्या है तू भी नाटक कर रही है उसके जैसी क्या है क्या है अटान रहा है कि अब मेरे पास नहीं है तुझे जो मर चाहे तो कर ले मेरे साथ बिल्कुल होगा तेरे साथ लेकिन मेरे आद में करेंगे तेरे साथ मना क्या हुआ भाई आप बहुत जल्दी आगए अरे वो लाश के जैसी पड़ी हुई है और मैं लाश के साथ नहीं सो सकता है तुम लोगों को मैं चांस दे रहा हूं जाओ और उसके आदमी को लेकर आओ उसकी आखों के सामने उसकी बीबी की इज़त तार तार कर दो जाओ जो हुआ हुआ अए्छ्टjem कौ छॉर्णा उसके आखों कर दो प्रॉर्णाजफ उसक्ड़िवे उसके एका पी हुआ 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 प playoffs? निको छोड़ो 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 मेरी पत्निको छोड़ो छोड़ो मत करो ऐसा छोड़ो उसे तारहर शोड़ो एारहर मत करोड़ो मत करोड़ो मत करोड़ो वी पत्निको पत्निकों करो ठ हो उस्तोड़ो को प Aíल आपक करो के जिद நुोश आह आपक करोड़ो यू चरहें फरेचा। हुआर हुआissez सुजादा अभी तक जिन्दा है वो मर गई समझ के हमने बहुत बड़ी गालती की है उसे किसी ने तो बचाया है और उसे कहीं पर छिपा कर रखा है बस्ती में सभी को वो बात पता रहेगी गुस्सा बदला जलन यही सब उसे अभी तक जिन्दा रखी है इतना होने के बावचूद वो चुपचाप नहीं बैठेगी बस्ती के लोगों को बाढ़का रही है वो डर कितना छोटा होता है तुम्हें खुद पता चल जाएगा मेरी बात कितनी सच है जाओ पता करो इस बात का जैसा तुमने कहा था ठीक वैसे ही उनके सामने हिम्मत से खड़ी थी लेकिन वो अपने आत्मियों को बारी बारी भेशता रहा और फिर उन सबने मुझे कि है भाई भाई वो लड़की सिंदा है हां होसिटल में है मुझे पता था वो मेरी खोहिश पूरी की यह चांस नहीं है भाई उस लड़की को तुम्हारे बारे में पता चल गया क्या भाई मैं तुम्हारी कमजोरी के बारे में बात कर रहा हूं मुझे मार के कोई फाइदा नहीं है उस लड़की को मार डालो उस लड़की को मार डालो भाई मार डालूंगा तो समस्या मिट जाएगी लेकिन मेरी खोहिश पूरी नहीं होगी जिसके लिए मैं यहां दिन रात तडप रहा हूं उसका क्या होगा किदार है वो क्या बोल लही है बता क्या बोल लही है मैंने तेरा रेप नहीं किया यह बात तुने पुरे गाउं में बताया आज पूरे गाउं के सामने मैं तेरा रेप करूँगा आज सब देखेंगे जब सब के सामने तेरे कपड़े उतरेंगे और तुझे शर्म नहीं आएगी मेरे खिलाब तु गाउंवालों को भड़का रही थी ना अब तुझे पता चलेगा दिखा तु मुझे अपनी हिम्मत दिखा कि विश्वार आवे वसिंदु तुरिकार देखिवी बड़ी हिम्मत आ गई क्या? तुम लोगों के अंदर? मेरा तर खतम हो गया? चुप चाप अपने घर चले जाओ जाओ करे दो मना मना अरे ये क्या है भाई अरे क्या कर रहे है भाई चोटे बच्चोंगे जोसे हरकते कर रहे हैं बेठी मेटी बेठी जो भाई मन्ना उसे खतम करदो उसने मेरी खुशी श्हीन लिया बहुत हिम्मत आगई है ना इतने तिनों से मैंने रेप को हथियार बनाया था लेकिन अब वही हथियार मेरे पे तान रही है उसे खतम कर दो उस लड़की का नसीब अच्छा है भाई हम लोग कुछ भी नहीं कर सकते मेरे हाथ उसे मर के बचना उसकी खुश नसीबी नहीं होगी बल की बद नसीबी होगी तडब तडब के मरने के लिए ही जिन्दा है वो जाके उसे लेकर आओ मैं उसके टुकडे टुकडे कर दूँगा उसके बिना मेरा मन शांत नहीं रहेगा भाई मैं उसे लेकर आओंगा ये मेरी जिम्मेदारी है और आप उसे मारोगे कैसे लेकर आओगे सोरे रास्ते तो बंद हैं भाई, उससे तुम्हारे पास लाने का कोई न कोई रास्ता तो मिलेगा ही मुझे क्यों भाई साहब, ने आये हो क्या? कौण से गाउं के हैं? गाउं सा गाउं? ये क्या बात कर रहें हैं आप? मैं जिस गाउं में जाता हूँ, वही मेरा गाउं हो जाता है. इतने दुखी है तो अपना गाउं छोड़कर यहां क्यों आ गया है? मैंने छोड़ा नहीं है, भगा दिया गया हो, प्रोजेक्ट बना रहा था, हमको थोड़े से पैसे दिये, उस पैसे को भी लड़कों ने ले लिया, इस बात का मलाल नहीं है कि पैसे ले लिए, मलाल तो ये है कि घर और गाहों से भी निकाल दिये, अब इस उम्र में मैं कहा ज बेटी आशा, कैसी है बेटी, हमें छुट्टी मिल गई है पापा, ऐसा क्या, और क्या, कल सुबही तेरे पापा तेरे पास आ जाएंगे, क्या लेकर हो बोलो, इस बर मैं खुद घर पर आऊंगी, नहीं बेटी, तुम्ही हां मत आना, मैं आ जाओंगा, मेरी बात मानो बेटी जिद मत करो, तुम्हें यहां नहीं आना है, मैंने बोला ना, मैं आ जाओंगा, रखो फोन, हाँ नमस्ते सर, आँ, सब ठीक है ना, नमस्ते सर, नमस्ते, नमस्ते, और बताओ कोटी कैसे हो इस दुनिया में पुरुषों को कौनसा मामला सबसे आदा परिशान करता है, पता है, आउरत का, बिल्कुल नहीं, उसके प्यार का मामला, जिसे प्यार नहीं मिलता, वो परिशान हो जाता है, सुनो गोटी, जैसे ही तुम्हारा काम पूरा हो जाए, और अगे मैं समाल लू कौन है, अरे बेटी मैं हूँ, दादा जी, हाँ अबस अभी आई पिछले पचास सालों में मेरे हाथ इस कोई नहीं बचा है, तो तू क्या चीज है, चल चुप चाप मेरे साथ ए लड़की, अगर मैं तुझे यहां से जिन्दा उठा कर लेके जाओंगा, तो गोटी मुझे पैसे देगा, और उन पैसों से मैं अपनी पत्नी काउप्रेशन कराओंगा, तब कहीं जाके उसकी जान बचेगी, मुझे बत पारो, मुझे बत पारो, जोड़ दो मुझे, मैं मजबूरू, यहां चिप गई है क्या? चुप जोड़ा है जोणा तेहितो क्या हुँआ रोग्या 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 नुदे बताता हम तुछे हुआ है इटली इटली वोला इटली इटली सम्मार इटली में में लिए बखें, दे में में सकाया तुराथ। प्रक्राइज थी सारत बांदिद दूटा मंताभ का सद्राइज चले सब लोग जल इसा भाग रहें मैहें अच श्राइज अइन प्रफ्रा फाथ वहां पीड़ से एक लड़कि कि ने फंसी लगा लिए अब क्या पता उस ने खुद लगा या किसी ने मार के लड़क है इस बस्ति में तो ये रोज की बात है, अरे राजू, इसी लड़की ने पांसी लगा लिया क्या, मुझे तो कुछ नहीं पता, मैं तो रास्ते से जा रहा था, हां भाइया, स्कूल जाने वाली लड़की थी, स्कूल ड्रे मैं ही थी, स्कूल ड्रेस में है यहाँ लाल कलर का ड्रेस पहना था लाल स्कूल ड्रेस यह बगवार हलो होney हाँ कौन? और असा है? क्कुल स्कूल 10 यह क्यों बस्कूल और अर्याशी 10 यह तो कल रात कुल बंदा यूरी एशा यूरी एशा बाटो स्कूल जाते स्कूल 15 मअएशा बेटी आशा, तुम्हें कुछ नहीं इस गाउं से दूर लगगा था, तुम्हारे साथ ही आशा हो गया, ए बगवाद, सुना, मेरी बेटी को नीचे उतारो, बेटी, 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 आशा, बेटी, बेटी, आशा, बेटी, बेटी, आशा, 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 बेटी, जोड़कर क्यों नहीं चले गए यह जोड़कर मैंने बहुत बड़ी गलती कर दी एक भी आज में उसका सामना नहीं किया है इसलिए हमारी बेटियों के साथ ऐसा हो रहा है आज मैंने अपनी बेटी को भी खो दिया अपनी बेटी को पढ़ाने के लिए मैंने दिन रात इडली बेचे सिर्फ लिए सिर्फ लेगी मेरी बेटी जाउं से दूर रहे कब तक अगर सब की बेटियां शिकार बनती रहेंगी तो इस गाउं में बेटी पैदा होते ही लोग उसे माह डालेंगे उसे पट्ची को भी नहीं चोड़ा ए बगवान आशा आशा बेटी आशा बेटी आशा यह दो बेटी मैं कितने पैसे कमाए थे कि तुम इस गाउं से दूर आओ लेकिन क्या हुआ आज अज क्या हुआ बेटी देखो क्या फाइदा हुआ इसका क्या फाइदा हुआ मेरी बेटी को मार दिया तयांस म pagarशा मेरी मुझे देखने आ रहे थी बेटी बेटी एंके खोलने अपने पापा को देख ले वैया दे इसका का थे ऊबर अंते Vivi अ एझ टो मांदा? आत्षा लागधश्श आत्षाण एएएएएएएएए ओक है एग है और एग है एग कोई आत्षाण एग कोई एग आत्षा रागभब चोड़ों नहीं नहीं है हम दोनों ही उसका मुकाबला करते हैं इन सब में वो ताकत नहीं है चल्चोड़ों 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 नहीं है भाई भाई मन्ना क्या हुआ बस्ते के सारे लोग इसी तरफ आ रहे हैं वह लड़की सुझाता सब को इधर ही लेकर आ रही है भाई कुछ करना पड़ेगा भाई मेरे बात सुनों यहां रहना ठीक नहीं है चलो निकलो यहां से कौन यहां पर आ रही है कोटी हूं मैं कोटी पे हमला करने वाला कोई नहीं हो सकता गुजरे हुए बीच सालों के अंदर मैंने सौ मडर किये हैं और किसी ने केस तक नहीं किया अब किसमें इतनी हिम्मत आ गई वहाई वो लोगों के इरादे ठीक नहीं लगते मुझे तो लगता है वो लड़की किया मुझार्ण सालों सेध्य कीन है रोगत्या ब pled twenties now a PIB one ने मना कुछ श्यूरू पड़ार आपके प्रावूरा आनलो यह न..इस तो लोग अनल या जल्दी ना एब अनल पैर के उने अट्रों जल्दी करो करो है। आरे चल्ड़ द मुझे मोगे कर रहा तुम लोग में दात मानो अलसे जल्दी चलो अरे यह गोटी की बसती हो जो आ थे तुम लोग छड़ा मुझे कमो नलाय को यहां गटकर ताश खेल रहा हो मुझे धूब मरो दूब मरो तुम लोग दूब मरो मुरू! के अपशशशशशशशशशशशशशशशशशश ay तेरे किये हुए इन पापों की वज़े से मुझे ऐसा लगता है कि तुझे मार डालू तेरी नजर में औरतों की कोई इज़त नहीं है किशोर लोगों को जल्दबाजी बहुत है तुम दो दुन के लिए कस्टिडी में रह जाओ काम पे नहीं जाएंगे तो बच्चे खाएंगे क्या ऐसे में लोगों का जोश कितने दिन रहेगा एए प्रताप सर गोटी को रेप केस में अरेस्ट करके कल ही कोट में हाजिर करो ठीक है सर वकिल साब कल बेल की तैयारी कर लो हर जीब को अलग-अलग स्वाथ पसंद है और हर दिमाग को अलग-अलग सोच पाप और पुन्य कुछ नहीं होता है मुझे तो शिकार करना ही पसंद है वो भी दोड़ा-दोड़ा के जानवरों की तरह रेप करने में मुझे मज़ा आता है जब तक मेरे सामने औरत डरती नहीं मुझे उसके साथ मसा नहीं आता चाहे वो अपनी बीबी हो या बाहर रखी हुई कोई और अगर ये सब पाप है तो फिर इस जहां में कोई औरत होनी ही नहीं चाहिए थी और अगर वो है तो उसका उप्योग करना भी मैं घलत नहीं समझता हूँ पाप पाप और पुन्य की कहानी मुझे मत समझाओ ये सब उसका बनाया हुआ है समझ रहो ना पाप और पुन्य की कहानी आज के बाद मेरे सामने मत करना 20 साल से इस बस्ती को पाल रहा हूँ मेरा किसी ने बाल भी वाका नहीं किया है आज वो लड़की मुझ पर हमला करवा रही है उन सब को हदम करने के बाद मैं अपने आपको यहां पर आकर सरेंडर कर दूँगा तुम्हारी जो मर्जी है कर लो ए मुलना चलो चांती रखो भाई बैट जाओ चांती रखो सुनो गोटी चेरे कदम पीछी हटता है तो डर कर नहीं हटता हमला करने के लिए आज का दिन पुलिस्टेशन में रहो आगे क्या करना है वो मैं देखता हूँ गोटी बस्ती में नहीं है तो सारे लोग खुश हो रहे हैं एक यही है जिसे बुखार आ रहा है क्या वो इतनी आसानी से बस्ती छोड़ेगा? कभी नहीं छोड़ेगा वो इस बस्ती को छोड़कर जिन्दा रही नहीं सकता वो एक साइको है वो अपने पैसों के बल्बूते पर इतने सालों से राज करता आ रहा है तो वो इतनी आसानी से बस्ती क्यों छोड़ेगा? वो इडली वाले की लड़की मर गई तो क्या फरक पड़ गिया? तो क्या हुआ? गोटी के हम सारे साथी तो बहार ही है ना? अगर गोटी ने एक इशारा कर दिया ना तो यहाँ पर कोई सिंदा नहीं मचेगा समझे? बहनत करके रोजी रोटी कमाने वालों को यह गुस्सा और यह घमंड की क्या जुरत है लेकिन तुम लोग नहीं सुनोगे बिल्कुल नहीं सुनोगे तुम लोग अभी सब की मौत एके करके आएगी कुछ नहीं कर पाओगे तुम लोग सच बोल रहोगे बैटे रहोगे चुपी हो जाएए आपके कहनी की वज़े से यह सब हुआ है इस गाओं में हम लोगों को शांती से जीने दें आप जाएए यहां से देखो भाई साब गुट-गुट की जीने से क्या फाइदा बताओ तो हिमत से जीने वाले लोग बहुत कम होते हैं लाखों करोणों में से एक या दोई होता है जो हिमत सिजी पाता है और ऐसे में तुम गले ठहरा रहे हैं यह तो अन्याए है ना अब अन्याए ही समझे कल गोटी की बेल हो जाएगी बस्तिम में आएगा और फिर एक करके मारेगा सबको बदला लेगा सबसे सोचा था शांती से इस गाओं में रहक इतने शत्रूं को छेलने से अच्छा एक गोटी को क्यों नहीं सकते हम उसके लिए बेइस जटी सहते हुए भी जी रहे हैं जिंदा लाशों की तरह जी रहे हैं इन्होंने जो भी कहा है वो बिल्कुल सही है इस पर हमें सोचना चाहिए तीक है अब क्या करना है यह बोलो सुनो भाई, मेरे अकेले के निरडे से कुछ नहीं होने वाला सब लोगों को इस विशे पे सोचना पड़ेगा, सच कह रहा हूँ देखो, सब से कह रहा हूँ, हम सब लोग एक साथ उस गोटी के पास जाएंगे उसके पैरों पर गिर कर हम सब लोग माफी मांग लेंगे नहीं तो वो एक-एक से बदला लेगा, किसी को जिन्दा नहीं छोड़ेगा गाओं में इसलिए कहता हूँ, अगर जीना चाहते हो, तो माफी मांगनी होगी, मांगोगे न रात में हमने जो बाते की थी, वो आप सभी को याद है न, कि हमें गोटी से माफी मांगनी है अगर हम ऐसा नहीं करेंगे, तो वो हम सब को मार डालेगा, इस गाओं को शम्शान बना देगा गांधी नगर में जिस व्यक्ति को पोलीस ने रेप केस में अरेस्ट किया था, गोटी और्फ को टेश्वर्राव की इस केस में बेल मंजूर की जाती है पता करो बस्ती वाले सब किधर हैं, एक भी आत्मी नहीं बचना चाहिए गोटी, बस्ती तुमारे कदमों में है, देख लो क्या बात है रे, इस बस्ती के सारे लोग तो मेरे पाउं चुते आएं और तु हतियार लेकर आई है में अभन शुम थैस एफ है अभन शुम थैस एप रेस एह लोटेशने में है भाई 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 जल्दी चलो यहां से मांगा भी गंभीरे चलो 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 पापियों का सर्व नाश आज हम करेंगे आज नहीं छोड़ेंगे इसका दिखा देंगे क्या है नारी शक्ति इसे आज दिखा देंगे जुर्गा और गाली का रूप दिखा देंगे क्या है नारी शक्ति इसे आज दिखा देंगे ये है नारी शक्ति, ये है नारी शक्ति, ये है नारी शक्ति भाई भाई पीच्छाटो पीच्छाटो तेखो आप लोग मुझे माफ कर दो जाले दो मुझे माफ कर दो माफ कर दो जाले दो मैं पाप पाफ कर दो लोग वह दो जाले बाइच कर दो बाई पीचेडो तो क्या ख़ड़ो गारे थी गटीच्छाटो है पेचेडो है हॉष हाई अ हाई अग झाल हम लोगों की जत मुटिये तुनेल नप इंसक बना दो इसे आज चांदो जोड़ आज आगे से कुछ भी करने लाहिक नहीं बचेगा करेंड़ॉ तेरी तो आज लगों की जत मुटिये तुनेंले हाँ अन्से किसी को बात लगाने की आज मारो भी ने इस अट हो आज उने वर वाइंव को लुदğ मुर्दो उंसे! छोटिखा न मत ः। मुर्दो! मुर्दो उसे! छोटिखा न मत ः। शान्त हो जा स Judi… शान्त हो जा बेटी… प्रत्यक्ष दर्शी गवाह के अनुसार मरने वाले वागमारे उर्फ गोटी उम्र 44 साल और मुन्ना उम्र 48 साल निवास्थान गांधी निगर बस्ती के ही है। चोट लगी और यह दोनों मारे गए ऐसा लिखो। सार मुझे तो लगता है कि बस्ती के ओर्टों नहीं मिलके मडर किया है। मैं जो कह रहा हूं सिर्फ वो लिखो। उसे मारना गुना हो सकता है लेकिन पाप नहीं हो सकता। जुर्म सहना भी अपने आप में एक पाप है। क्या हुआ सुजाता कहां गई थी तुम। गाउं गई थी। पुराने कुछ इशूस से उन्हें खद्म करके आई।